शेरगाटी अनुमंडल के बांके बाजार परखंड मुख्याले के समक्ष नई रेल लाइन संघर्स मोर्चा के तत्वधान में एक दिवसी धर्ना एवं आम सभा का आयोजन हुआ जिसमें बिहार के गया से जारखंड के डालटेन गंच को जोडने वाली नई रेल लाइन के न छतरपुर होते हुए डालटेन गंच रेल लाइन से जोडने को लेकर लंबे समय से आश्वासन मिलता रहा है तत्कालीन रेल मंतरी नितिश कुमार ने भी 8 सितंबर 1998 को इमाम गंच की आम सभा में इसकी घोशना की थी साथ ही इनके बाद बने रेल मंतरी लालू परशाद यादों ने तो 7 दिसंबर 2008 को रेल मंतराले द्वारा आयोजित भव उदगाथन शमारों में शेरगाटी के रंगलाल विद्याले के मैदान में दो रेल परियोजना गया चत्रावया शेरगाटी और गया डालटेन गंच के निर्मान को लेकर सिलानियास भी किया था लेकिन आज तक इसको लेकर कुछ ठोस कदम नहीं उठाया गया साल दर साल इंतजार कर रहे इस छेत्र के लोग अब आंदोलन करने को बाद हैं इस मوقع पर संघकर्स मोर्चा के किंद्रीय अध्यच बिगन पासवान सचीव अशोक कुमार कोशा अध्यच बाबूलाल परसाद तारानात परसाद परखंड परमुक bonding वीता कुमारी, जिला परिशद सदस कमर अली खान, जिला परिशद सदस कौशल कुमार वर्मा, तथा शिवनंदन सिंग विक्रम, सतेंदर बाठक उर्फ मिनु बाबा, मुननन खान, मुसाफिर पासवान, असलम खान, मोहन यादो, शेलिंदर सुमन, नरिंदर सिंग दांगी, बैजनात परशाद आदी नेताओं ने अपनी मांग को लेकर जम कर नारे बाजी की, मैं हूं इमरान अली, आप देख रहे हैं शर्गाटे, आज कल और आज आप देख सकते हैं, यहाँ पर रेल लाइन की मांग को लेकर जो संघर्ष मोर्चा है, उनके तत्वधान में यहाँ पर आज धरना दिया गया है, और इनकी मांग बहुत पहले से भी है और अभी भी ये गया सेच डाल्टेन गंज जो रेल लाइन है उसकी मांग को लेकर इन्होंने धरना दिया है कि ये परियोजना जो है वो वया शेरगाटी, बाके बजार और इमाम गंज होते हुए इसे डाल्टेन गंज तक जाना है लेक लेकिन तब से आज तक ये ठंडे बस्ते में है और कहीं न कहीं रेल मंतराले द्वारा इसको टाल मटोल किया गया है ये इसको लेकर भूमी अधागरन में भी देरी की गई है तो जिस तेजी से इस काम को होना चाहिए था वो काम नहीं हो पाया है तो आब इस छेत्र के नेत को लेकर क्या कहना चाहते हैं कानूनन और भारत के कानून को पालन करते हुए मैं आंदोलन करता रहूंगा और तमाम छेत्र के लोग इस आंदोलन विश्वास करते हैं और एले लाइन जब तक निवानियों तब तक आंदोलन चलती रहेगी है गयार एंपी महोदे से उनसे बात्चित हुई है वे जो है सो हमारे पक्ष में है कि गया से गुडारूज आपका गुरूगा से रगहा टी मांके वे जार इमाम गई लुमरिया नोटी हाच है तरपूर दूली टाली सब होते हुए डल्टेन गई जोडा जाए इसके लिए उन्होंने हम जब उनसे ब्यक्तिक अत्वाचित हुई तो बोले कि जैसा आप कहिए लिखकर के देने के लि उन्होंने साफ सब्दों में बोला था कि बिगन जी आपका परियास बहुत सराहनिये है आपका जो है MP का इसमें लेटर पैड जो आवेदन हम जो दिये थे मांग पत्र उसमें MP का जो है लेटर पैड अनुसंसा किया हुआ नहीं था जब हम सुसील जी के पास आए संजय गा पास और कुछ जो है और जो है वजना के लिए रासी भी आई हुए है तो कितना काम प्रोग्रेस हुआ है इसमें क्या भूमी अधिकरन या कहें कितना दूर काम पहुँचा है एक महीना पहले जो है परवात खबर निज में आया था कि आब जो है जन संपर्क पता धिकारी र प्रेलवे विभाग का तो उनके माधें से आया था कि इस वोजना को बहुत जल्दी हम सरवे करा रहे हैं और इसमें काम शुरू करवाने जा रहे हैं लेकिन उसके बाद तो दो महीना भी थी तो कहने से मान जाएंगे क्या कहने से मानेंगे नहीं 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 दोजाराथ में तो सिला नयास हुआ था बारतेरा साल बित गए तो कई भी भूमी अधीगरन हो रहा है तो कई भी रूपया आ रहा है उन लोग की जो रवया परसासन के है न अभी मैं क्या कहूं आपको इतना अंदोलन तेज करेंगे कि रेल चेका तो कहां कहां जाम करेंगे जीटी रोड कहा कहां जाम करेंगे अभी हमारा जो अंदोलन जो है सुरुवात है सुरुवात हुआ है उन लोग क्या कर रहे हैं सब हम लोग देख रहे हैं क्या MP हमको सहयो कर रहे हैं क्या विधायक सहयो कर रहे हैं साहब को बारी बारी से हम लोग कलास लेंगे जतना जो जनता बैठे हुए आपका नाम क्या पद है मेरा नाम विगन पासमान हुआ इसे रेल्वे लाइन निर्मान संगहर्स मोर्चा के जो हम केंद्रिये इसमें हम लोग का यही मांग है कि 2008 में 2008 में जो रेल्वे मंतरी लालू पर शादिया अदब जी के दोवारा यहां पर सीले नास किया गया था और उसमें यह कहा गया था कि आपका गया गुरारू जोड़ते हुए हम लोगों का गुरुआ बाक्यवजारी मांग दुमरिया यह सारी जगह को जोड़त के रके एक रेल्वे लाइन का सुरुआत किया जाएगा लेकिन आज लगभग 14-15 साल गुजर चुका है संगर समीति लगातार तबसे संगर्स कर रहे हैं जिसके राष्टी एध्यज बिगन पाश्वान जी है हमारे यहां पर आज उपस्तित है तारानात मंडल जी है जो उनके नितित में आज यह कार्चक्रम हो रहा है हमारे यहां वो तमाम लोग जो लगातार संगर समीति के हैं बावुलाल जी है हमारे यहां और मिनु बाबा है यह तमाम लोग लगातार संगर्स कर रहे हैं तो यह मेरा यह कहना है कि हम लोग अब जो 12-13 साल से हम लोग जो लगातार इंतजार कर रहे हैं वो अब हम लोग चाते हैं कि इ निर्मान पे खर्च कर रहे हैं, हम जो जो जंगली और पठार ये एरिया है उसको डेवलप करने के लिए हम काम कर रहे हैं, उसी का बजट है, जैसा उन्होंने का, तो इसको लेके लगातार हम लोगों का मांग है, इस साल हर हाल में ये परियोजना को चालू किया जाए, हमारी जो कमीटी है कमीटी ये तैग करेंगे कि आगे अनुमंडल और जिला में कैसे हम करें या फिर जो भी तैग किया जाएगा जो अंदोलन का प्ररूप है कानूनन में रहते हुए वो हम लगातार उसके लिए हम लोग अंदोलन को तेज करेंगे आज इस छेतर के लोगों ने रेल लाइन की मांग को लेकर मसाल जलाया है और संघर्ज को तेज किया है तो निश्चित रूप से ये मांग पूरी जरूर होगी ऐसी उमीदे लगती है कैमरा परसंद फिरोज आलम के साथ इमरान ली शरगाटी आज कल